हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और वीडियो में और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास डेल का लैपटॉप है और यह दिक्कत आपको देखने को मिल रहे है तो उसको किस तरह से फिक्स करते हैं तो बेसिकली प्रॉब्लम क्या है मैं आपको अब दखा देता हूं कि जैसे ही दिखा करता हूं है डिल और ने कुछ upgrade किया था तो उसके बाद जैसे मैंने अपने laptop को fix किया मतलब उसको assemble किया उसमें बैटरी लगाई और वो सब charger लगाई तो इसमें मेरे को यह दिक्कत देखने को मिल रहे है तो हो सकता है यह आपके case में कई बार क्या होता है कि आपका laptop कई दिन से रखा हुआ है या फिर कुछ भी दिक्कत हो सकती है मतलब यह दिक्कत आपके case में अगर आती है तो इसको हम किस तरह से fix करेंगे तो वो चीज में आपको इस वीडियो में बताने वालो हूँ तो यहां पर से सब से पहले आप अपने laptop को up side down कर ले और बै्टरी को रिमूब कर लें यहценफ tak बैटरी को रिमूब करने के बाद आप यहांपर क्या करें कि हूँ सीथा दर कर दो जो कि इसको अजıp पावर बटन इसको 15-30 से कंड तक का दबा करें तीस से कंड मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कि यह 30 से कंड का एक टाइम है वो इनफ है और यहां पर से जो है मैं इसको 30 से कंड की होल्ड करके रखोंगा पावर बटन को इसमें जो है आपका चार्जर और बैटरी दोनों र ड़ोडूंगा देखता हूं कि यह ठीक होता है की नहीं होता है अगर इस मे desarroll अगर पास कुछ और भी तरीक हैं इसको ठहकरने के तो अगर यह WORK कर गया तो बहुत अच्छी वात है willal not यह लोगुर्फ से बब्क्त सकते हैं यह मेरी और करे लाइट जो जल रहा है क्या है कि मैं इसको एज़ sparked Yum है लैक्टॉप को ऊपशी से आप साथ स्क्रूज को अराम से निकाल nar डीविडी को निकालें वैटरी को भी निकालें और यहां पर से कीबोर्ट को ये पांच होक लगा कर ये उपर से लगा वो इसको अटा लें 5 पर से आप को देखने को मिल जाता है तो यह अपके मॉडल में हिसाब से थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है तो यह से कार्ड वगरा क पीछे बैक साइड वाला जो इसका और इसके बाद आपके सामने लैपटोप हो जाएगा और यह इस तरह से क्या करना है आपको सबसे पहले इसके अंदर से आपको यहां पर से रैम निकाल लेनी है और रैम निकाल के इसको मैं दूसरे स्लोट में लगाऊंगा यहां पर क्लीन कि उसमें पहले में थर्चे ठीक ना हो तो यहां पर से मैं इसको दूसरे स्लोट में लगाता हूं और दूसरे स्लोट में लगाने के बाद अब मैं क्या करूंगा कि यहां पर से जो है मैं सीमोस बैटरी को भी रिमूब करूंगा और इसको भी मैं 10 सेकंड के लिए 20 सेकंड क लिए बाहर रखोंगा और इतने देर के लिए आप भी इसको बाहर रखें क्योंकि स्टेटिक चार्ज अगर कोई भी इसके अंदर होता है तो वो जो है इसमें हट जाएगा और टाइम इसमें सेट आपको दुबारा करना पड़ेगा तो इस बात का ध्यान रखें कि जैसे तो जाओ तबाता है और य पर अपावर बटन को दबाता हूं और आप देख सकते हैं यह लाइट जो है वो भाइट कलर का देख रहा है तो मेरा प्रॉब्लम फिक्स हो गया है उम्मीद करता हूँ आपको यह प्रॉब्लम फिक्स हो जाए और अगर आपने मेरी यूटूब चैनल को इव तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें बेल एकन को प्रेस क कर दें ताकि आने वाले हारे एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे थैंक्यू फू वाचिंग कि टाये थाए थाए तो सबस्क्राइब मेरी होजारे थैंक्यू झाले हारे लागर हो अगरा बेले हारे वाज़ फबसे अलसक्राइब।